ऐसा प्लांट जिसने पूरी सर्दियों में हमें फूलों की कमी को महसूस ही नहीं होने दिया, फिर चाहे तो वो आपके घर में और फ्लावरिंग प्लांट हो या ना हो, अकेला यही प्लांट आपकी जो बगिया की रौनक है उसको बनाए रखता है। सारी ही सर्दियों में वैसे तो बारह महीने जो प्लांट है हमारे साथ बना रहता है, लेकिन गर्मियों में ये प्लांट जो है वो थोड़ा डोरमेंट हो जाता है, रेस्ट मोड में चला जाता है। लेकिन फिर भी ये प्लांट जो है एज ए फॉलिस हमारे इस गार्डन में हमेशा बना रहता है। Hello friends, welcome back to Dream Garden a little wish. आज हम बात करेंगे बहुत ही हार्डी प्लांट की, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो या फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो मेरे चैनल को, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले हम आप तक पहुंचा सकें। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और दोस्तों, आप सबसे माफ़ी भी चाहती हूँ क्योंकि एक लंबे अरसे के बाद आप सबसे मुलाकात हो रही है। वैसे तो ये जो वीडियो है मेरा मार्च के मिड तक बन के रेडी हो, हो गया था, लेकिन कुछ एक कारण थे जिनकी वजह से मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई। और अभी देखिए अप्रैल भी जाने की कगार पे है, तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वैसे वीडियो को देख के आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि हम आज कौन से प्लांट के बारे में डिस्कस करेंगे। जी हाँ, बहुत ही प्यारा हार्डी और कम केयर में चलने वाला प्लांट है जो कि है Kalanchoe का। वैसे तो Kalanchoe पे मेरी ऑलरेडी वीडियोस डाल रखी हैं मैंने जो उसकी केयर पे है, लेकिन आज का जो वीडियो है वो थोड़ा सा स्पेशल है, इसलिए भी कि हम इस प्लांट को नेक्स्ट सीज़न के लिए कैसे तैयार कर सकते हैं, कौन सा काम हमें अभी कर लेना है इस प्लांट पे ताकि आने वाले सीज़न में यानी कि विंटर सीज़न में ये हमें जो प्लांट है वो अच्छे से फ्लावरिंग दे सके। देखिए मेरे जो प्लांट है ये कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। ये उस टाइम का वीडियो है जब सर्दियों की शुरुआत हो रही थी और मेरे जो Kalanchoe के प्लांट्स हैं वो फुल ब्लूमिंग पे थे और अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे थे। और अभी देखिए जो इनकी कंडीशन है वो कैसी है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि इन पे जो फ्लावरिंग है वो ऑलमोस्ट स्पेंड हो चुकी है और ये जो मेरा प्लांट है ये इसी तरह का बना हुआ है, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। देखिए इसके लीव्स दिखाई नहीं दे रहे हैं, उसकी फ्लावरिंग अभी तक ये गुच्छों में बनी रही है और फ्रेश है। तो इसे अभी तक मैं नहीं हटाऊंगी, लेकिन जो फ्लावर स्पेंड हो चुके हैं उन्हें हटा देना है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, इसकी pruning करनी है, डेड हेड करना है इस प्लांट को। जो फ्लावर स्पेंड हो गए हैं उन्हें आप निकाल दें। उन्हें देखिए आप पहले तो इनकी हालत देखिए कैसी हो रखी है, डंडियाँ सी निकल गई हैं इसकी। यहाँ से आपको कट नहीं करना है, आपको कट करना है यहाँ से, ताकि इनकी जो शेप है वो भी मेंटेन रहे। अगर हम इन्हें ऊपर से हटाएंगे, देखिए यहाँ से अगर हम ऊपर ऊपर की जो स्पेंड ये यहाँ से हटाएंगे तो ये इनकी डंडियाँ से जो है वो देखने में भी अच्छी नहीं लगेंगी और इनकी जो शेप है वो भी मेंटेन नहीं होंगी।
और देखिए ये सब फ्लावर जो है स्पेंड हो चुके हैं और इन्हें हम कट करेंगे। कट कैसे करना है देखिए, यहाँ से कट करेंगे, यहाँ से इसकी बहुत सारी लीव स्टार्ट हो जाती हैं। ये देखिए यहाँ से हम इसे कट करेंगे और इसी तरह से हमें सारा का सारा जो प्लांट है वो डेड हेड करना है और इस तरह से इसकी कटिंग करते जाना है। और देखिए मेरे लिए ये एक हाथ से करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, लेकिन आपको इसी तरह से सारे प्लांट की कटिंग करते जाना है और शेप को मेंटेन हो मेंटेन रखते हुए कट करना है ताकि इसकी जो शेप है वो भी ख़राब ना हो। तो देखिए कटिंग करने के बाद जो हमारा प्लांट है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है और देखिए ढेर सारा जो इसके वेस्टेज जो है वो निकला है। तो अगला काम हमें क्या करना है, अगला काम हमें करना है कि इसकी जितनी भी गली सड़ी लीव्स हैं वो निकाल देनी है इस तरह से। देखिए देख पा रहे होंगे आप, जितनी भी इसकी सड़ी गली जो भी आपको लगता है कि इसकी लीव्स जो ख़राब हो गई उन्हें सबको हटा देना है। और देखिए नीट एंड क्लीन करना है पूरी तरह से इस प्लांट को। एक एक करके सारी ही इसकी जो ख़राब लीव्स हैं वो निकालते जाइए ताकि प्लांट जो है वो नीट एंड क्लीन दिखे। और कोशिश करें कि मार्च के लास्ट तक या फिर अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आपको ये काम कर लेना है। मैं ये जो काम है मैं बहुत पहले कर चुकी हूँ, लेकिन मैं वीडियो जो है वो कंटिन्यू करने में लेट हो गई हूँ। लेकिन अगर आपने अभी भी अपने प्लांट पे ये काम नहीं किए हैं, डेड हेड नहीं किया है, तो प्लीज़ उन्हें डेड हेड कर दीजिए, नहीं तो आपका प्लांट आने वाले सीज़न में फ्लावरिंग नहीं दे पाएगा जितनी कि आप ये देखिए। अगर हम इस तरह से कट करेंगे ना, ऊपर ऊपर के जो फ्लावर्स हैं उन्हें कट कर देंगे तो ये प्लांट देखने में ज़रा अच्छा नहीं लगेगा। इसकी जो सीधी सीधी डंडी आप देख पा रहे होंगे ये बिल्कुल अच्छी नहीं दिखेंगी। देखिए इस तरह से। तो क्या करना है कि हमें प्लांट को, ये देखिए ये अच्छी नहीं लगेंगी देखने में, तो हमें क्या करना है कि प्लांट जो कटिंग है डेड है वो नीचे से डेड हेड करना है, यहाँ से इसकी लीव्स जो हैं एक साथ निकलना शुरू होती हैं। देखिए इस तरह से, ताकि जो हमारा प्लांट है वो नीट एंड क्लीन दिखे और उसकी जो शेप है वो भी मेंटेन रहे। और देखिए कितना सारा कचरा निकला है इस प्लांट का। तो इस तरह से आपने अपने सभी प्लांट्स की कटिंग कर लेनी है। जितने भी आपके Kalanchoe के प्लांट हैं उनकी सब की कटिंग कर लें, उनकी ख़राब लीव्स हैं जो उन्हें निकाल दें। और एक बात जो कि बहुत ज़रूरी है कि कड़कती तेज़ धूप से इस प्लांट को बचाना है। शेड वाले प्लेस में इस प्लांट को आप शिफ्ट कर दें।
जैसे कि विंटर सीज़न में क्या होता है कि जब विंटर सीज़न की जो पूरा सारा दिन की जो धूप होती है इस प्लांट को मिले तब ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। वो धूप जो है इसके लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके उल्टा बिल्कुल गर्मियों में ये प्लांट जो है वो तेज़ धूप को बर्दाश्त नहीं कर पाता। सो आप इसे शेड वाले प्लेस में शिफ्ट कर दें। धूप से इस प्लांट की जो कलर है वो फेंट हो जाएँगे और इसकी लीव्स भी येलो हो जाएँगी। तो इस अगर आपकी कटिंग के दौरान या डेड हेडिंग के दौरान को कटिंग निकलती है वो भी आप इस टाइम पे ग्रो कर सकते हैं। आप कटिंग लीजिए और किसी भी प्ला प्लांटर में ऐसे लगा दें, तो होल करके उसे लगा दें तो ये ग्रो हो जाएगी। इसलिए अप्रैल तक Kalanchoe की कटिंग लग जाती है। क्योंकि रेस्ट मोड पे होने की वजह से पानी भी इस प्लांट को कम ही दें, क्योंकि पानी की इतनी नीड नहीं होती है, क्योंकि ये जो प्लांट है वो रेस्ट मोड पे है। ओवर वाटरिंग ना करें, ओवर वाटरिंग से कई बार ये प्लांट ख़राब हो जाता है। तीन चार दिन के गैप के बाद भी वाटरिंग कर सकते हैं तो इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फर्टिलाइज़र तो बिल्कुल ही ना, फर्टिलाइज़ इस प्लांट को बिल्कुल ही ना करें, क्योंकि प्लांट जो है फ्लावरिंग नहीं करेगा, एज ए फोलीज ही आपके गार्डन में बना रहेगा, तो इसे फर्टिलाइज़र की इतनी नीड नहीं होती है, तो आप इसे स्किप ही करें। और देखिए इस तरह की कटिंग अगर आपको मिल जाती है तो आप किसी खाली पड़े प्लांटर में या किसी और प्लांट के साथ ही, मैं इसे इस प्लांट में जिसमें कि Kalanchoe की ऑलरेडी कटिंग लगा रखी है मैंने, उसमें इस तरह से इस तरह से लगा के ऊपर मिट्टी ज़रा इस तरह से कर दें तो ये आपकी कटिंग ग्रो हो जाएगी। Kalanchoe की जो कटिंग है बहुत ही कम फेल होती हैं, सो आप अगर इस दौरान आपकी कटिंग निकलती है तो आप इस तरह से लगा सकते हैं। और देखिए ये जो मेरा प्लांट है वो इसी तरह से बना हुआ है। बाकी मैंने सब प्लांट की देखिए कितने अच्छे से डेड हेडिंग कर दी और ये देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। और देखिए कितना सारा कचरा भी निकला है, ये देखिए। और ये देखिए कुछ कुछ प्लांट मेरे ऐसे भी हैं और जैसे कि ये जिनमें अभी तक फ्लावरिंग हो रही है, और देखिए इन्हें मैं अभी नहीं हटाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आप भी अपने इस प्लांट पे अगर ये काम सब ये सब काम करने वाले हैं तो जल्दी से कर लीजिए। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। Thanks for watching. See you in the next video with a new plant. Till then take care, bye bye, be happy.